बिस्मिल्लाहरोह्मान रहीम रेडिसें जेंटलमेन आज हम डिसकस करने जा रहे हैं इना डिफरेंस बिट्विन बेसिक अप्लाइट रिसर्च चुक्के मैंने पहले भी टॉपिक अप्लोड किया था यूट्यूब पे लेकिन मेरे बहुत सरे दोस्तों ने विवर्ज ने एक स इसको अप्लोड करने चाह रहा हूं तो होफुली के इस दाफा वॉइस भी ठीक होगी और यूविल बेटर अंडिस्टेंड देन बिफोर वेल आज हमारा टॉपिक जो मैं डिसकस कर चुका हूँ डिफरेंस बिट्रीन बेसिक एंड अप्लाइट रिसर्च सबसे पहले हम ड इसको फंडमेंटल रिसर्च और प्योर रिसर्च तो बेसिक रिसर्च जो है इसको फंडमेंटल रिसर्च कहते हैं और इसको प्योर रिसर्च भी कहते हैं पर्पस बेसिक रिसर्च का क्या होता है तो सर्च दा आंसर ऑफ क्वेस्टिन तो एन्हेंस द नॉलेज डिवेलपम of theories or verification of pre-existing theories. इन में तीनों जो पर्पस हैं, तीनों पॉइंट्स हैं, इसको मैं elaborate कर देता हूँ अभी. सबसे पहले मैंने कहा कि basic research जो है, वो fundamental research है या pure research भी है. इसका purpose है to search the answers of questions. Basic research तब यूज की जाती है, जब हमें अपने सवालात के जवाबा तलाश करने हैं. Basic research एक तो हमारे सवालों के जवाब तलाश करने में हमें मदद देती हैं. दूसरा, जब हम किसी भी सवाल का जवाब तलाश करते हैं, और बहुत कई researchers जो हैं, वो अगर same जवाब तलाश करें, तो उससे एक theory भी build होती है. मतलब, अगर मैं भी किसी सवाल का जवाब तलाश करूँ, मुझे भी वही जवाब मिले, अगर आप भी वही research करें और आपका research question भी वही हो, तो आपको भी वही जवाब मिलेगा, अगर तीसरा बंदा जो है, आपका कोई colleague है, कोई student है, कोई teacher है, अगर वही सवाल का, वही research question उसका है, जो हमारे वाला है, और उसका अगर जवाब तलाश करें, उस पे research करें, study conduct करें, तो उसका भी अगर वही जवाब होगा, तो मिल के एक theory build हो जाएगी, for example, मैं उसके एक बड़ी easy मिसाल देता हूँ, मेरा research question है, कि क्या depression और self-esteem का अपस negatively related with self-esteem, यानि, जैसे-जैसे depression बड़ेगा, self-esteem कम होगी, या, जैसे-जैसे self-esteem बड़ेगी, depression कम होगा, यह तो मेरी research थी, अब आपका research question भी यही है, कि either depression is related to self-esteem, आपको भी यही जवाब मिला, कि जी हाँ, there would be a negative relationship, आपने hypothesis बनाया और आपने इसको conclude करिया, कि yes, there is a negative relationship, between depression and self-esteem, तो अब तीसरे बंदे मने भी यही रिसर्च किया, उसको भी यही जवाब मिला, तो एक जो same conclusions निकल रहे हैं, उनकी बेस पे एक theory draw होगी, हमने एक theory बना ली, हमने एक theory develop कर ली, formulate कर ली, जिसमें हमने यह कहाँ कि जो depression है, basically this is positive, this is negatively, sorry this is negatively related to self-esteem, तो यह तो था theory building, अब इसमें answer question का answer भी हमें मिल गया, मैंने basic research में आपको यही बताया था, कि हमें basic research क्या कहती है, हमारे questions के answers देती है, हमारे question क्या था, कि क्या depression self-esteem से related है, हमें उसका जवाब मिल गया, कि yes, there is a negative relationship, यानि negatively related है, अब question का जवाब भी मिल गया, दूसरे, इसी में से हमें एक और चीज भी मिल गई, कि हमने theory भी बेट कर ली, हम सब ने मिल गई है, इसी research question पर कि हमें same results मिले, तो हमने theory develop कर ली, अब तीसरा क्या है, verification of theories, अब क्या होगा, हम verify भी करेंगे, for example, एक चौथा बंदा जो है, हमने जुके theory develop कर ली है, अब एक चौथा बंदा भी इसी research question को लेकर, एक अपना जवाब तलाश करता है, research conduct करता है, study conduct करता है, उसको भी यही जवा मिलता है, तो अब वो क्या करेगा, वो theory भी बेल नह अब कुमार, अब शाकसी, और जुन जुन जोगों न भी यह research की है, उन्हों यह theory develop की है, so, I suggested, my concluding, my findings, verify the theory of these researches, तो अब उसने क्या की हमारी theory को verify भी करते है, अब उसने क्या की हमारी theory को verify भी करते है, आगे चलते हैं, examples क्या हो सकती है, इसकी research की, जैसा के मैंने आपको का क्या, जैसा क की कMIए, इसकी research conducted in order to get the answers of our questions, so, it may be, what is the causes of depression in females, इस is the question, क्या एक प्या सकता है, डिदिए विए तिछ जैसे से तनाभी का इसाईंस क्या हो सकता है, इसकी स्ट इसक्वाने इससे तक्या अश्यों तनाभी का भी करते है, इसकी यह करते है, इसर लिए इसक्राश can take of 5 cups of coffee on brain functioning. क्या जो 5 cups coffee, के रुजपनाता , पिये जाते हैं, इस इस बैसे कर्षेाद मिरा मिर्य फोछिन होता है ? इस ड़िश होता है , इस थिधा होता है ? या नहीं हथभाता है ? उन में ADHD की कितनी prevalence होती है हम research conduct करेंगे हम जितने हम अपना sample collect करेंगे कि large population से उन से हम ADHD का question here feel करवाएंगे या करेंगे या जो भी करेंगे जो भी आपकी methodology होगी जो जवाब मिलेगा वो हमारा जो हमारा एक question था उसका answer होगा अगर बहुत सरे लोग इसको करेंगे और same finding आएगे और that will be built a theory तो यहां पर एक theory build हो जाएगी आगे आजाते हैं applied research applied research की पहले definition देख लेते हैं it's a very easy definition applied research is a methodology used to solve a specific practical problem of an individual or group the study and research is used in business medicine and education in order to find solutions that make your diseases solve scientific problems or develop technology यानि applied research क्या होती है किसी भी problem का solution यहां पर हमें सवाल का जवाब नहीं मिल रहा बलके हम problem का solution तयार करेंगे solution को हल करने में मदद निकालने में मदद देती है याद रहिए basic research और applied research मिलती जोलती नहीं मैं कहूंगा basic और applied research का link है आपस में आपने देखा depression की कौन सी causes है जब आपको causes मिल गई यह basic research बताएगी उसके बाद आप applied research conduct करेंगे कि इन causes को जो जो भी causes हैं इनको treat कैसे किया जाएगा this is applied research, this is practical methodology तो applied research क्या है कि आपका जो भी individual या group के कोई भी problem है जब उनको practically solve किया जाता है that is called applied research इसमें कहां कहां यूज होती है business में, business के जो decision makers होते हैं, जो business में आपने decision लेने होते हैं, जो business के problem solve करने होते हैं, उसमें applied research यूज करते हैं, medicine में medicine में जब आप किसी भी disease के क्यों करने के लिए medicine use करते हैं, क्याया के कौन सी medicine है जो इस disease को, cancer को या diabetes को या ADHD को, disorder को कोई भी जो medicine medicine क्यों करते हैं, तो वो जो आपकी research होगी यह देखने के लिए के करती हैं या नहीं करती या कौन सी करती हैं, या आपकी applied research होगी उसके लावा education में आप अपने educational problems हैं उनको solve करने के लिए भी आप applied research use कर सकते हैं, या नहीं applied research is a practical methodology practical domain practical domain and the basic research is a descriptive domain this is not practical, this is theoretical basis आपकी basic research है this is theoretical and applied research this is practical basic research you use for getting knowledge for verification of the pre-existing theories and for development of the theories and apply research you use in order to conclude, sort out in order to develop the solutions of the specific problems related to the individual and the group it can be used, you can use this in medicine field, in business field in educational field, in psychiatric field in any other field where you are going to confront any type of situation any type of problem and you will use this type of research to sort out to find the solutions of that particular problem well there is a examples of applied research implementation of different behavioral techniques for resolving the behavioral issues of children that's the when we have a problem behavioral issues behavioral issues in children we are going to face a problem and what will be the applied research we will implement the different techniques of different therapy that either this is fruitful for resolving this type of behavioral issues or not we will use many techniques and see what is the behavioral issues we will do behavioral therapy we will use contingency management we will use we will do token economy we will do role playing we will do role rehearsal we will do role modification we will use socratic dialogue cognitive behavior therapy we will use many therapies we will use we will see this behavioral issue which is fruitful development of technology for resolving different mental health issues we will use which can be to resolve mental health issues which can be ways to manage schizophrenia or depression we will also see that schizophrenia and depression which can be solved which can be solved which can be solved may be solved in different forms you will understand i am sure that you are going to understand that all all the situations all the examples depicted that we use applied research in order to find the solutions to the problems अगर समझ नहीं आई यू कांट्रेक्ट में इन शाला पूरी कोशिश करूंगा कि आपका मसले को हल कर सको और आपको समझा सकूं इसी वे में अच्छा उसके साथ सौरी एक स्लाइड रह गई है एक टेबल में इसमें दिया हुआ है difference chart between basic and applied research अब देखें मैं आपको arrow के जरीए दिखाता हूँ यहां पर मैंने basic research के cartoon ad किया है ठीक है why is this important यानी यह important क्यों है this is descriptive way ठीक है and how can I use this there is a practical there is a application use words ही आप देख लें के how can I use it how we can apply this for solving an issue for resolving an issue ठीक हो गया तो basic research क्या है is a descriptive and applied research क्या है practical domain में जाते हैं application domain में हम जाते हैं कुछ issues मैंने basic differences basic research में क्या होता है addition to knowledge वही चीज़ है कि knowledge है उसको हम बढ़ाते हैं knowledge को हासल करते हैं सवालात के जवाब तुलाश करते हैं applied solution to existing problem यहां पर क्या आ जाता है जो problem है उनका solution क्या है यहां पर हमने problem निकाल लिया basic में applied में क्या problem का issue क्या है solution क्या है कैसे उसको resolve कर सकते है basic में discovery invention यानि हम एक knowledge निकालते हैं निकालते हैं डिसकावर करते हैं मसलन मैंने एक lecture सुन रहा था तो मैंनी बड़ी जबरजस्त वह एक जो लेक्ष्टर थी वह बड़ा अच्छी उन्होंने एक्जैम्पल इन्होंने का basic research यह होती है this is basic research this is a fundamental research this is pure research उन्होंने पहली दफा कोई चीज दखी पहली दफा डिसकवर की क्या डिसकवर किया पत्रों को रगड़ने से आग निकलती है उसके बाद application उसके बाद उन्होंने apply किया इसको उन्होंने का इसका मतलब यह है कि अगर इस तरह की चीज़ें रगड़े तो आग निकलती है उन्होंने सेम उस तरह की और भी चीज़ें रगड़ी और आग निकलना शुरू हो गई academic research होती है basic research हम बहुत सारी जो research करते हैं वो academic research होती है जबके जो हमारी applied research होती है इसको हम practical use करते हैं for find out the solutions of the problem तो यह था हमारा आजका lecture hopefully आपको पसंद आया होगा thank you very much दौाओं में याद रखिएगा अलाहाफिज